मश्रिक न्यूज के नाजरीन आदाब दिन भर की एहम खबरे कमल हसन का मुतनाज़ाई बयान आजाद भारत का पहला दर्शदर गिंदू था बीजेपी का कुस्सा आसमान पर अमिश्र का ममता बेनरजी को चैलेंज मैं जैश्री राम बोलता हूँ हिम्मते तो गिरफ्तार कर लिजे मायावती का मोदी पर हमला बीजेपी खवातीन लीडर की मोदी से घबराहट मोदी ने स्यास्ति पायदे के लिए छोड़ी भीडी मद्द प्रदेश के रतलाम में हुआ तो हुआ के जरिये मोदी ने गिनाए कॉंग्रेस की घटाले मुल्क गाली भक्ती से चलेगा रास्ट भक्ती से IAS IPS काम का कैडर तै करने वाले पैसले के खलाफ अरजी पर सुप्रीम कोर्ट में होगी समाथ पित्रोदा के बयान पे कॉंग्रेस का डैमेज कंट्रोल पित्रोदा को मुल्क से मांगी मांगी चाहिए जैन्त चौदरी बोले शादी करनी है तो बीजेपी को वोट ना दो ना नौकरी मिलेगी ना चोकरी हीरो से सियासत दावने कमल हसन तामिलांडू की अरवा कोरीची असेमली हलका में इंतखाबी तशहीर करते वक्त मुतनाजर बयान दिया जिससे बीजेपी का फुस्सा साथ में आस्वान पर है उन्होंने कहा कि मैं इसलिए नहीं कहरा हूँ कि यहां काफी मुसल्मान हैं मैं महत्मा गांधी के मुझे समय के सामने कहरा हूँ आजाद भारत का पहला दर्शक्दर हिंदो था इसका नाम नातो राम गोट से है अवर पैर नातो राम गोट से मगर्ब बंगाल के जादब पूल में बीजेपी सदर अमिश्या को रोड शोप और रैली करने के जादत नहीं मिलने के बाद अमिश्या ने जोया नगर में एक जल्से को खिताब करते हुए ममता बैंगी पर रैली को रद करने का इल्जाम लगाया अन्होंने कहा ममता दीदी डरती है के कहीं उनके भतिजे का तक तक फूर्ट ना हो जाए शाह ने कहा दीदी कहती है बंगाल में जैश्री राम नहीं बोल सकते हैं मैं इस स्टेज पर जैश्री राम बोल रहा हूं और यहाँ से पूल करता जाने वाला हूँ ममता दीदी में हिम्मत है तो मुझे ग्रिफतार कर लीजिए बीजेपी ने अमिशा की रैली को इजादत ना देने को ममता बैनर्जी की अंग्रियत और जमूरियत का करार देते हुए एलेशन कमिशन से इस पर नोटिस लेने की अपिल की है बीजेपी की खवातिन लीडर को डर है के कहीं पीम मोदी उनके शोहर को भी अपनी बीवी की तरह अलग ना करवा दे है मायवती ने कहा मोदी अलवर इस्तमाई अस्मदरी वाके पर गंदी स्यासत करने की कोशिश कर रहे है ये बेहर श्रमनाक है वो कैसे किसी की बेहन और बीवी की इज़ट कर सकते हैं जब स्यासी फायदे के लिए मोदी ने अपनी बीवी को ही छोड़ दिया मंदरपदेश के रतलाम में इंतखावी रैली को खिताब करते हुए पिय मोदी ने हुआ तो हुआ के जरियर कॉंग्रिस को भेरने की कोशिश की और गोटालों का चर्चा किया उन्होंने कहा हम मा भारती को पूजा से अपना काम शुरू करते हैं लेकिन कॉंग्रिस को भारत माता की जय से दिक्कत है उन्हें मुझे गाली देने में खुशी होती है लेकिन भारत माता की जय नहीं बोल सकते मोदी ने कहा देश गाली भक्ती से चलेगा या राष्ट भक्ती से भोपाल गैस वाक्या, पंडुबी घोटाला, हेलिकॉप्टर घोटाला या कौमन गुत घोटाला की बात की जाए तो मिलावटी करने वालों का जवाब होता है हुआ तो हुआ कॉंग्रेस के पास हर मुश्किल सवाल का एक ही जवाब होता है हुआ तो हुआ दर के मिना कहते हैं हुआ तो हुआ हुआ तो हुआ तो हुआ तो का कैडर तेह करने वाली दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज देने वाली मरकस की अरजी पर 17 मई को समात करेगी मौमला फॉरी समात के लिए जस्टिस इंद्रा बैनर जी और जस्टिस संजीव खन्ना की बेंच के सामने आया था सॉलिस्टर जेनरल तुशार महता ने बेंच को बताया के हाई कोर्ट ने हुकूमत को कैडर तेह करने की पूरी कारवाई फिर से शुरू करने को कहा है वाज़ होके हाई कोट ने नही पालिसी के तहट 2018 बैच के अफसरान के केडर वाला अलॉर्टमेंट रद करते हुए ने सिरे से तेह करने का ओर्डर दिया है पंजाब के फत्रगर्ड साहब में एक रैली को खिताब करते हुए कॉंग्रस सदर राहुल गान्दी ने कहा 1984 सिक्ट मुकालिब फसाद पर सैम पित्रोदा ने जो कुछ भी कहा वो गलत है उनको मुल्च से माफी मांगने चाहिए मैंने इनको ये बातें फून पकही है उनको अपने बयान पर शर्म मानी चाहिए आपने गुजश्चता पांच साल में क्या किया 84 में हुआ तो हुआ आपने क्या किया इस बयान ने दिल्ली और पंजाब में नुक्सान को देखते हुए राहुल गांदी ने डैमेज कंट्रोल करते हुए पित्रोदा से मुल्च से माफी मांगने को कहा है पित्रोदा ने कहा जो हुआ वो बुरा हुआ ये कहना चाहते थे हिंदी कमजोर है, बुरा हुआ का वो हिंदी में तरजुमा नहीं कर पाए जिससे ये बियान मतनाजा बन गया और मैंने ये सैंटिक्रोडा जी से भी कहा कि जो सैंटिक्रोडा जी ने 1984 के बारे में बोला है वो बिल्कुल गलब होला है और उनको देश से इसके लिए भापी मांगनी चाहिए राश्टर लोगदल के नायब सदर और अजीर सिंग के सहबजादे जैन्ट चोधरी ने ऐसा बियान दिया है जो काफी वाइल हो रहा है उन्होंने कहा शादी करनी है तो बीजेपी को वोट न दें अगर दिया तो फिर ना तो नौकरी मिलेगी और ना ही छोकरी राबर्ट्स गंच पार्लेमनी हलके से अजीम इतिहाद की उमिदवार लाल कॉल के लिए इंतिखावी रैली में जैन्ट ने ये बियान दिया इस वक्त स्टेज का अक्रेश यादर भी मौजुद थे फीचर फिल्म ब्लड बेल का वरक्शब गाधी अंदुस्तानी साहित सभाराज घाट में इन इकात किया गया फिल्म के राइटर डिरेक्टर सेयद वाईजुल हसन प्रोडिसन अवाना कपूर और शिश्मिता सिंग तुमर के साथ मिलकर फिल्म के अदाकारा अश्विन शर्मा सीजल कुमार और एश्वरिया सिंहा को अदाकारी की बारिकियां सिखाएं एक घंटे दस मिनिट की ये फिल्म इंटरनाशनल फिल्म फेस्टिवल में दिखाई जाएगी आज बस इतना ही मश्रिक नियूज के नाजरीन शबख है